जय हिंद सभी को, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सारे हैं बढ़िया। आज हम बेसिकली बात करते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्ट करवाने वाला जो exam है डिफेंस के अंदर CAPF assistant commandant 2024 का जो notification है वो आ गया है आपका, क्लियर। तो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को ये जो notification है ये आया था। लास्ट डेट अगर हम बात करते हैं इस फॉर्म को फिल करने की, वो है आपका फोर्टीन्थ मई, क्लियर। अगर हम बात करते हैं जो पूरा जो फॉर्म का जो आपका फिलिंग है वो पूरा ऑनलाइन है, ऑफलाइन मोड नहीं है। बात करते हैं क्या जो कंसर्न्स है, सर्विसेज क्या क्या है यहाँ पर, क्लियर। कौन कौन सी पैरामिलिट्री के अंदर कितनी वैकेंसीज आई है, क्योंकि 2020, 21, 22 और 23 के अंदर जो हम सब की जो एक प्रोमिनेंट पसंदीदा पोस्ट होती है सीआईएसएफ में AC, इस बार वैकेंसी थोड़ी कम है, इस बार बीएसएफ के अंदर सबसे ज्यादा जो वैकेंसी है वो आई है, क्लियर। बात करते हैं टेन्योर क्या रहने वाला है आपका, पूरी बात करेंगे। क्या लाइफ रहती है AC की वो भी बात करते हैं, क्योंकि पहले बताता हूँ मेरा नाम आशीष कुमार सिंह है और मैंने 2020 और 2021 के अंदर दोनों ही ईयर के अंदर यूपीएससी CAPF assistant commandant का जो इंटरव्यू है वो मैंने दिया है, क्लियर। बात करते हैं क्या कंसर्न है। पूरा जो फॉर्म है वो आपका ऑनलाइन मोड के अंदर है। बेसिकली पूरा जो ये पूरी वैकेंसी है तीन स्टेजेस के अंदर ही कंप्लीट होती है। पहले हम बात करते हैं होता है रिटन exam. रिटन exam के अंदर दो पार्ट हैं, क्लियर। फिर आता है जो लोग क्वालिफाई करते हैं, फिर आपका डेफ रिलीज होता है। डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आपका होता है फिजिकल, देन मेडिकल, और जो लोग क्वालिफाई करते हैं आपके फिजिकल और मेडिकल का, उनका आता है इंटरव्यू, जो कि होता है यूपीएससी भवन के अंदर, और जो लगती है आपकी फाइनल मेरिट। तो ये था नॉर्मल एस्पेक्ट, क्लियर। कहां पर आप फॉर्म अप्लाई करोगे? आप यूपीएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot U P S C online dot nic dot in पर जाके आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ध्यान दीजिएगा, क्लियर। अगर हम बात करते हैं last submission of the day के बारे में, क्लियर, तो ध्यान दीजिएगा जो आपका लास्ट सबमिशन वो क्या है आपका फोर्टीन्थ मई 2024 टिल शाम के 6 बजे तक आप जो फॉर्म है उसको आप फिल कर पाएंगे। बट ध्यान दीजिएगा अमूमन लास्ट टाइम में जो आपकी जो साइट है कई बार क्रैश हो जाती है, पेमेंट नहीं हो पाता, तो बेटर है आप लोग अभी जाके ही फॉर्म को फिल कर दें। और यूपीएससी का फॉर्म है आपका, क्लियर, तो साइट इतनी ज़्यादा बिजी अभी नहीं होगी, क्लियर। अगर हम बात करते हैं पूरा जो एलिजिबिलिटी है, क्या क्या एस्पेक्ट चाहिए जब भी आप फॉर्म फिल करते हैं। फॉर्म फिल करते वक्त आपको दो चीज, एक तो आपका आधार कार्ड को आपको अपलोड करना है, फोटो और सिग्नेचर, बाकी और कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरी हम बात करते हैं, आप जितनी भी यहाँ पर जो फॉर्म के अंदर जो आप डिटेल्स फिल करेंगे, आप प्लीज़ उसको एक बार क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लेना, क्योंकि गलत आप फॉर्म फिल करोगे तो इनकेस डेफ के अंदर आपको दिक्कत आ जाएंगी। फॉर्म फिल करने के लिए भी दो स्टेप होते हैं, एक तो होता है पार्ट वन जहां पर आप नॉर्मल डिटेल्स फिल करते हो आफ्टर पेमेंट, फिर आता है पार्ट टू जहां पर आप अपना जो exam सेंटर है एंड जो आपके फोटोज एंड जो ऑल एस्पेक्ट्स है आप उनको अपलोड करते हैं, क्लियर।
नेक्स्ट हम बात करते हैं आपका इंस्ट्रक्शन टू फॉर्म फिलिंग, यहाँ पर मैंने बता दिया आपका, क्लियर। अब अगर हम बात करते हैं ओएमआर के रिगार्डिंग, बच्चों के मन में बहुत सारे डाउट होते हैं क्योंकि सेम डे के अंदर दो पेपर हैं आपके, क्लियर। पहले बारे में समझते हैं। जब भी हम बात करते हैं पेपर वन जो है आपका, वो आपका ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है, क्लियर। आप ब्लैक बॉल पेन से ही आप ओएमआर शीट को फिल करोगे। टोटल आइदर डिटेल जो मेंशन है वो भी, एंड जो ओएमआर के अंदर जो आपको सर्कल को फिल करना है वो भी आप ब्लैक बॉल पेन से ही यूज करेंगे। ब्लू पेन अगर आप यूज करते हैं, ध्यान दीजिएगा, तो आपका चाहे आपने कितनी मेहनत करी है वो आपकी बेकार हो जाएगी, क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं पेपर टू के अंदर। जैसे मैं अपना पर्सनली बता रहा हूँ, बीस इक्कीस दोनों बार एग्जाम दिया है, क्वालिफाई भी किया है, इंटरव्यू भी दिया है। ध्यान दीजिएगा, जब भी हम पेपर टू लिखते हैं वहां पर आप ब्लैक और ब्लू पेन यूज कर सकते हो। हो सकता है एग्जाम्स के सेंटर के अंदर जो आपके जो टीचर्स होते हैं वो आपको मना करते हैं ब्लू यूज करने के लिए, बस आंसर राइटिंग के अंदर आप आराम से ब्लैक और ब्लू पेन यूज कर सकते हो। ध्यान दीजिएगा, आप कोई अदर तीसरा पेन आप यूज नहीं कर सकते क्योंकि हम उस पेन को यूज या फिर ऑथराइज नहीं है रेड और ग्रीन पेन यूज करने के लिए आपका, क्लियर। यहां पर स्पेसिफिक मेंशन किया है सिक्स के अंदर इंस्ट्रक्शन द बॉल पेन के रिगार्डिंग, क्लियर। स्पेशल इंस्ट्रक्शंस के बारे में बात करते हैं आपका, क्लियर। पहले हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्या है, कि क्या ग्रेजुएट होना चाहिए या कोई स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन है उसके बारे में हम बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये रही आपकी सर्विसेज, क्लियर। जब भी हम बात करते हैं CAPF assistant commandant के लिए, अगर आप नॉर्मल ग्रेजुएट हो तो वो बहुत है आपका, क्लियर। आप किसी भी यूजीसी अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी से अगर आपके पास आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री है, दैट्स इट, और कोई भी स्पेसिफिकेशन नहीं है। बट हाँ, ध्यान दीजिएगा, अगर आपने स्काउट एंड गाइड में अगर आपने एनरोल किया है, राज्य पुरस्कार या फिर राष्ट्रपति, अगर आपने एनसीसी के अंदर एनरोलमेंट किया है, या फिर और जो आपकी जो आपकी अदर जो को करिकुलर एक्टिविटीज होती हैं उन सबको आप डेफ में मेंशन करें, क्योंकि आपके जो पैरा सेवनटीन है डेफ के अंदर, वहां से क्वेश्चन काफी हद तक पूछे जाते हैं आपके इंटरव्यूज के अंदर, ध्यान दीजिएगा यहां पर, क्लियर। अगर हम बात करते हैं आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में, क्लियर, पाँच सौ छह वैकेंसी हैं, सबसे ज्यादा आई है बीएसएफ के पास, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स एक सौ छियासी पोस्ट है। सेकंड है सीआरपीएफ एक सौ बीस पोस्ट है, थर्ड है सीआईएसएफ हंड्रेड पोस्ट है, आईटीबीपी के अंदर अट्ठावन है और एसएसबी सशस्त्र सीमा बल के अंदर बयालीस पोस्ट हैं और टोटल मिला के पाँच सौ छह वैकेंसीज हैं। ध्यान दीजिएगा। अब हो सकता है बहुत सारे लोग फ्रेशर हों, थोड़ा सा मैं इन सारे बता देता हूं। जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, इंडो पाकिस्तान और इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पर प्रोटेक्टिंग का सिक्योरिटी जो काम है आपका वो सारा बीएसएफ के हाथ में है। नेक्स्ट सीआरपीएफ इंटरनल इंसर्जेंसीज को कंट्रोल करने के लिए जे एंड के के अंदर जॉइंट ऑपरेशंस के अंदर सीआरपीएफ है और सीआरपीएफ की जो सबसे फेमस कोबरा कमांडो, उसके बारे में आपने सुना ही होगा, क्लियर। थर्ड आता है CISF central industrial security force. जितने भी आपकी गवर्नमेंट बिल्डिंग है, जितने भी आपके पीएसयूज हैं, या जितने भी और जो अदर एस्पेक्ट जो गवर्नमेंट ऑथराइज करती है उनको प्रोटेक्ट और सिक्योरिटी देने का काम किसका है, आपके सीआईएसएफ का है।
थर्ड फोर्थ हम बात करते हैं ITBP Indo Tibetan border police के बारे में। इंडो चाइना जितना भी आपका लैंड एरिया जो आपका जो शेयरिंग है वहां पर फेंसिंग के रिगार्डिंग जो भी आपकी जो सिक्योरिटी का जो एस्पेक्ट है वो आईटीबीपी के हाथ में। एंड फिर हम बात करते हैं एसएसबी। एसएसबी आपको इंडो नेपाल और इंडो भूटान बॉर्डर के आसपास जो आपकी जो बेसिकली सिक्योरिटी को मैनेज करने का काम किसके हाथ में, एसएसबी के हाथ में आपका। क्लियर? तो आई थिंक पोस्ट के हिसाब से प्रेफरेंसेस मोस्ट प्रोबेबली सीआईएसएफ होती है, देन सीआरपीएफ, देन आपकी ऑल जो एस्पेक्ट्स है। आईटीबीपी और एसएसबी के बारे में मैं आपको एक पॉइंट बता दूं, ध्यान दीजिएगा। रेस्ट जो आपकी तीन अदर जो पैरामिलिट्रीज हैं, बीएसएफ और सीआरपीएफ में स्ट्रेंथ काफी अच्छी है, सीआईएसएफ का जो फेज है वो काफी बूम में है। एसएसबी और आईटीबीपी के अंदर जो आपकी जो अगर हम स्ट्रेंथ के बारे में बात करते हैं मैन पावर वो कम है, तो ध्यान दीजिएगा नंबर ऑफ प्रमोशन और जल्दी आप हायर रैंक पर प्रमोट होने के लिए AC to DC, DC to commandant, commandant to senior commandant, then DIG तक, ये जो कंसर्न्स हैं आपके, क्लियर। आप अगर आईटीबीपी और एसएसबी के अंदर हो तो चांसेस ज्यादा है कि आप जल्दी हायर प्रमोट हो जाओगे एज कंपेयर टू बीएसएफ और सीआरपीएफ। ये थोड़ा ध्यान दीजिएगा आपका, क्लियर। बहुत सारे होते हैं कि सर हमें डीसी के ऊपर देखो सीनियर कमांडेंट रैंक तक या फिर कमांडेंट रैंक तक जो आपके प्रमोशन है वो ऑन टाइम होते हैं आपके, क्लियर। क्योंकि AC to DC five to six year tenure है आपका। डीसी टू कमांडेंट अगर हम बात करते हैं तो आपका लगभग लगभग बारह साल की सर्विस है आपका। कमांडेंट टू सीनियर कमांडेंट लगभग लगभग सोलह से सत्रह साल की सर्विस है आपकी, क्लियर। देन ऊपर आईपीएस के भी आते हैं लोग बैरर्स के उसके अंदर, क्लियर। आईपीएस कैडर के भी आते हैं आपके डेपुटेशन पे, यहां से ही प्रमोट होते हैं। तो जो डेपुटेशन वाला जो एस्पेक्ट है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू द जो आपके इंटरनली जो आपके प्रमोट होके आ रहे हैं, क्लियर। तो अगर आप एसएसबी और आईटीबीपी ऑप्ट करते हैं तो चांसेस ज्यादा है कि आप आराम से जो हायरार्की है वहां पर आप पहुंचे। डीजीपी ऑलवेज आई आपका आईपीएस होते हैं, क्लियर। ये और एस्पेक्ट ध्यान दीजिएगा। और अगेन ध्यान दीजिए जो जितनी भी ये 506 वैकेंसी है, क्लियर, इसमें जो 10% कोटा है वो एक्स सर्विसमैन के लिए एज यूजुअल जो हर साल नोटिफिकेशन आता है सेम यहां पर भी मेंशन किया गया है, क्लियर। सेंटर्स के बारे में अगर हम बात करते हैं और ध्यान दीजिएगा दोनों पेपर सेम डे होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, तो एग्जाम आप जितने भी 47 सेंटर्स हैं आप इनके अंदर इनरोल कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहां पर जो आपका Exam Pattern है, क्लियर। नेशनलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। यहां पर आप इंडियंस होने चाहिए, सेक्स मेल और फीमेल दोनों के लिए एलिजिबल है। एक जो डाउट होता है कि सर क्या फीमेल्स के लिए कुछ रिजर्वेशन, ध्यान दीजिएगा फीमेल्स के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है। अगर 506 सीट के अंदर अगर फीमेल्स कैपेबल हैं तो 506 सीट फीमेल्स एसी भी बन सकती हैं, ध्यान दीजिएगा। तो दोनों के लिए ये जो फॉर्म है वो एलिजिबल है। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट आता है वो आता है एज क्राइटेरिया, कि होता है सर 21 टू 25 है, 20 टू 25 है, क्लियर। सर मेरी तो 25 साल अभी एज हुई है बट मैं इस जो बर्थ का टाइम स्लॉट है इसके बीच में मैं नहीं आता हूं, तो ध्यान दीजिएगा। जब भी हम बात करते हैं आपकी कम से कम आयु 20 वर्ष है और मैक्सिमम 25 है विदाउट एनी रिजर्वेशन। अगर आपका जन्म, क्लियर ध्यान दीजिएगा कब से आ रहे हैं बात कर रहा है, ही और she must have been born not earlier than the clear second August 1999 से, क्लियर। आपका जो जन्म है वो आपका 2 अगस्त 1990 नाइन से पहले नहीं होना चाहिए आपका। एंड जो आपका जो लेटर कितना है आपका first August 2004, clear. In case अगर आप एससी हैं, एसटी हैं, क्लियर, आप अगर हम बात करते हैं आपके पास सेंट्रल लेवल का अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट्स हैं तो आप एलिजिबल हैं किसके लिए, रिलैक्सेशन के लिए यहाँ पर। शॉर्टेड। तो ये और पॉइंट में बात कर दिया आपका, क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर फॉर्म का जो फीस है वो सेम कंसर्न है। देन हम बात करते हैं यहाँ पर जो आपका एजुकेशन के बारे में बता दिया आपका, आप एक कम से कम एक ग्रेजुएट होने चाहिए, bachelor degree, clear, university incorporated by the act of central और अ स्टेट लेजिस्लेचर इन इंडिया, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। शॉर्टेड। नेक्स्ट यहाँ पर जो फीस है आपकी वो दो सौ रुपये है, ध्यान दीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट वो है आपका जो आपका स्ट्रक्चर्स है रिगार्डिंग योर एग्जामिनेशन, वो इंपॉर्टेंट है। लास्ट जो एप्लीकेशन है वो आपका फोर्टीन में है, ये भी कंफर्म। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आपका सर्विस एलोकेशन, एक मिनट जस्ट वेट वेट, हाँ पहले से बात कर लेते हैं सर्विस के एलोकेशन के ऊपर, क्लियर। जब आपका रिटर्न, जब आप क्वालिफाई करोगे, क्लियर, रिटर्न क्वालिफाई करने के बाद यूपीएससी डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की जो विंडो है वो ओपन कर देती है। रिजल्ट आने के I think with in 24 hours के अंदर वो जो विंडो है वो ओपन हो जाती है, क्लियर। उसके अंदर आप आराम से अपनी जो प्रेफरेंसेस हैं कि आपको सीआईएसएफ को फर्स्ट, फर्स्ट प्रेफरेंस है आपका, देन बीएसएफ, आप अपनी जो ये फाइव फोर्सेज हैं उनके अपने सहूलियत के हिसाब से, आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आप जो प्रेफरेंसेस है फोर्सेस के अंदर आप दे सकते हैं। और आपके फाइनल मेरिट के अंदर आपके ये जो दोनों पेपर हैं इनके मार्क्स और इंटरव्यू के मार्क्स मिला के जो फाइनल मेरिट बनती है, क्लियर, आप उसको अगर क्वालिफाई करते हैं तो आपकी जो प्रेफरेंसेस है कि जो आपकी जो सर्विस है कि मुझे बीएसएफ चाहिए ऑप्ट करनी है, मेरे को सीआरपीएफ ऑप्ट करना है, मेरे को सीआईएसएफ ऑप्ट करना है, तो आप उनका ऑप्ट कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, क्लियर। आपको मैं CAPF के अंदर एक जो मेजर जो एस्पेक्ट रिगार्डिंग जो कट ऑफ बनती है उसके बारे में आपको एक पॉइंट बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा। पेपर वन की कट ऑफ अलग है, पेपर टू की कट ऑफ अलग है, और पेपर वन और पेपर टू को मिला के जो कंबाइंड कट ऑफ बनती है उसके हिसाब उसके बाद जो लोग क्वालिफाई करते हैं देन वो लोग उन वो लोग डेफ के बाद अपना फिजिकल और मेडिकल के लिए जाते हैं। फिजिकल और मेडिकल जस्ट क्वालिफाइंग नेचर है आपका, क्योंकि जो फाइनल मेरिट है वो आपके जो रिटन एग्जामिनेशन है उसके बिहाफ पे एंड इंटरव्यू के जो मार्क्स हैं इन दोनों के बिहाफ पे जो फाइनल मेरिट है वो आपकी बनती है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। शॉर्टेड। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात कर लेते हैं other details not an important, clear. Selection देखो, रिटन एग्जामिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं। कब है आपका? चार अगस्त को पेपर है। पहला पेपर आपका सुबह दस ए एम से बारह ए एम है और दूसरा टू पी एम से फाइव पी एम है। पेपर टू डिस्क्रिप्टिव है और पेपर वन जो है आपका वो ऑब्जेक्टिव बेस है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, क्लियर। तो जनरल स्टडीज वन जो है आपका, क्लियर, अगर हम बात करते हैं, क्लियर, कितना टू फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन है आपका, क्लियर।
अगर हम बात करें सारा आपका जो आपका जनरल स्टडीज है, आपका history, polity, geography, economics, general science हो गया यहाँ पर, क्लियर, करंट अफेयर्स हो गया आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर आपके एप्टीट्यूड, मैथ्स और रीजनिंग के जो क्वेश्चन है वो भी कहां पर आपके जीएस वन के अंदर ही आते हैं, ध्यान दीजिएगा। सेकंड जो है आपका वो है general studies and essay and comprehension, 200 marks का पेपर है, ध्यान दीजिए। जो आपका पेपर टू है वो डिस्क्रिप्टिव है आपका। In this paper candidate will allow to option are writing the essay in English और हिंदी, दोनों लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, clear. But the medium of precis writing हो गया, कॉम्प्रिहेंशन कंपोनेंट हो गया आपका, क्लियर। ये आप ओनली इंग्लिश में ही लिख सकते हैं। केवल यहां पर जो एसे, एसे आपके लगभग लगभग 80 नंबर का एसे आता है इन 200 मार्क्स के अंदर, वो आप बाई लैंग्वेज लिख सकते हो। मतलब अगर आप हिंदी में चाहते हो तो हिंदी में, इंग्लिश में चाहते हो तो इंग्लिश में, बट, बट ध्यान दीजिएगा इंग्लिश नहीं है कि आपने एक क्वेश्चन हिंदी में लिखा, एक क्वेश्चन इंग्लिश में लिखा, ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता यहाँ पर, क्लियर। तो आई थिंक मेरे हिसाब से जो भी एस्पेक्ट्स हैं regarding your CAPF assistant commandant वो मैंने बता दिया है, क्लियर। इन केस आपकी कोई भी क्वेरी है रिगार्डिंग दिस एप्लीकेशन या इस रिगार्डिंग दिस जॉब, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पिन कर सकते हो। जैसे भी टाइम मिलेगा डेफिनेटली आपके जो जो डाउट्स होंगे उनको मैं सॉल्यूशन कर दूंगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अपडेट, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।